Moon Lightning आज के लिए topic काफी चर्चा में है जहाँ पर बड़ी-बड़ी company जैसे की Infosys, TCS, Wipro जो इसके strictly against है On the other hand, कुछ बड़ी-बड़ी companies हैं जैसे की Swiggy जो Moon Lightning को proudly promote भी करती है So, इस वीडियो में हम जानेंगे कि ये Moon Lightning होता क्या है, कुछ company इसके against में क्यों है And कुछ company इसको proudly promote क्यों करती है And अगर आप Moon Lightning करते हैं, तो आपको जो additional income होती है Moon Lightning की बज़े से उस income को taxation front पर कैसे deal करना है But आगे चलने से पहले आप इस वीडियो को like share जरूर करें And चैनल को subscribe करें सबसे पहले जानते हैं ये Moon Lightning क्या होता है Suppose आप किसी एक company में job करते हैं आपको एक opportunity मिली And आपने किसी दूसरी company में भी job करना शुरू कर दिया या फिर आपने दूसरी जगे अपनी services provide करनी शुरू कर दी In the form of consultancy, gig worker, etc. अब इस additional employment या फिर assignment को आपने main employer के साथ disclose किया, नहीं किया, doesn't matter इसको हम बोलते है Moon Lightning जहाँ पर आप एक main employer के साथ साथ दूसरी जगे भी काम करना शुरू कर देते हो अपनी services provide करनी शुरू कर देते हो और वहाँ से आपको पैसे मिलने लग जाते है Now Moon Lightning का आपके employer के उपर क्या फरक पड़ता है वो depend करता है that आपकी nature of job कैसी है अगर आपकी nature of job वो highly complicated है उसमें high quality की skills चाहिए तो वहाँ पर कई बार क्या होता है जो आपका main employer होता है वो आपको training provide करता है वो आपको और भी knowledge resources provide करता है जिसकी बज़े से वो employer आपके उपर काफी खर्चा भी करता है now suppose आपके main employer ने आपको train किया आपको और भी knowledgeable resources provide किये जिसकी बज़े से आपकी skills ये काफी हद तक improve हो गई and कोई दूसरी company आपके पास आई उन्होंने आपको approach किया and आप उनको अपनी services provide करने लग गए basically आप moonlighting करने लग गए तो इससे क्या होता है इससे जो आपका main employer है उसको कई बार नुकसान भी होता है because इस case में क्या हुआ एक company ने तो आपको salary भी दी उसके अलावा उसने आपकी skills को भी enhance किया है उसने आपको knowledgeable resources भी दिये and उसकी बज़े से आपकी quality of work skills improve हुई and उन improved skills की बज़े से आप दूसरी जगे जाकर पैसे कमाने लग गए तो यहाँ पर कई बार आपका main employer cheated feel करता है and वो आपके employment letter में काफी सारी strict conditions भी डालते हैं जिसकी बज़े से आप दूसरी जगे moon lightning नहीं कर सकते and यही reason होता है that काफी सारी companies वो moon lightning के strictly against होती है on the other hand and उसमें company कितना खर्चा करती होगी वो भी आपको पता है now you know that swiggy यह moon lightning को क्यों promote करती है so अब हमें basically एक idea लग गया है that moon lightning क्या होता है कुछ companies इसके against में क्यों है and कुछ companies इसको proudly promote क्यों करती है now अब हम moon lightning करते क्यों है to earn some extra income and we don't want कि जो हमने extra पैसे कमाई है वो fall to में ही कहीं और चले जाए and the better way is to bring some certainty कि जो मैंने extra income कमाई है वो मेरे पास ही रहेगी उससे future में use कर सकता हूँ and one of such uncertainty is the taxation suppose आपने moon lightning से कुछ पैसे कमाई उस पैसे की उपर आपने tax नहीं दिया and बाद में जब आप पकड़े जाते हो तो tax तो आपको देना पड़ेगा उसके साथ साथ आपको interest in penalty भी देनी पड़ेगी and काफी सारे cases में जब आप उस time पर tax interest penalty देते हो तो वो almost आपकी income के बराबर ही होता है that means आपने एक जगे से पैसे कमाई and दूसरी जगे उसकी payment कर दी आपके पास तो कुछ बचा ही नहीं so इसका सबसे अच्छा तरीका है that जो भी आपने moon lightning से income earned की है उसके उपर आप properly tax pay करें and बाद में अपना income tax return file कर दे so जो moon lightning की income है आपको taxation front पर कैसे deal करना आये जानते है now अब अगर आप moon lightning कर रहे हो in the form of employment मतलब आप दो जगे पर job कर रहे हो तो वहाँ पर आपकी taxation से related compliance काफी easy हो जाती है दौनों employer में से किसी भी एक employer के पास आपको सिर्फ अपनी ठीक से income disclose करनी है and वो employer आपकी उस income पर tedious card लेगा and बाद में आपको सिर्फ अपना income tax return file करना है and you are home आपको ज़्यादा कोई problem नहीं होगी and अगर आपने ऐसा भी नहीं किया हो सकता है आपने दोनों employer को ठीक से tax declaration नहीं दी या फिर कुछ deductions, कुछ investment आपने दोनों employer को दिखा दी जिसकी बज़े से उन employees ने आपका come to EDS काटा है तो जब भी आप अपना income tax return file करने बैठ होगे उस time आप अपनी total income पर ठीक से tax जमा करना and you are home आपको ज़्यादा कुछ करने की चिरूरत नहीं है दूसरी and more complicated situation होती है जहाँ पर आप moon lightning करते हो other than salary की form में मतलब हो सकता है आप consultancy provide कर रहे हो हो सकता है आप gig worker हो हो सकता है आप किसी और form में earning कर रहे हो यहाँ पर complication depend करते है that आपकी nature of work क्या है आपकी moon lightning से income level क्या है etc. etc. जैसे कि हो सकता है आपको full-fledged books of accounts बनाना पड़े आपको GST में registration करवाना पड़े आपको tax audit करवाना पड़े आपको GST का audit करवाना पड़े etc. etc. on the other hand अगर आपकी moon lightning से income थोड़ी सी कम है हो सकता है वो 20-30,000 है हो सकता है वो 1-2,00,000 रुपे है तो उस case में क्या है वहाँ पर आपकी complications थोड़ी सी कम हो जाती है वहाँ पर क्या होता है जो आपको पैसे मिले उस पर TDS कटा हो या फिर ना भी कटा हो अगर TDS कटा है हो सकता है वो 2% कटा हो वो 10% कटा हो तो अगर आपका 2% TDS कटा है और आप 30% के bracket में हो तो आपको balance 28% tax वो आपको अपनी जेप से जमा करना है ऐसे ही अगर आपका TDS वो 10% कटा है और आप 30% के bracket में हो तब आपको balance 20% tax वो अपनी जेप से जमा करना पड़ेगा और balance tax के साथ साथ आपको SES and Health SES भी जमा करना पड़ेगा यहाँ पर इन सारी बातों का क्रक्स क्या निकलता है वो यह है जो भी आपकी Moonlightning से income है उसके उपर आप properly tax जमा करें और उस income को आप अपनी ITR में properly disclose करें That's it, you are home Otherwise हो सकता आपको future में problem हो अगर आपको वीडियो पसंदा हो तो उसे like share जुरूर करें और चानल को subscribe करें Thank you